गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूं आपका दोस्त राहुल और मैं दूंगा आपको हिंदी ग्रामर का प्रैक्टिस सेट। सुबह के बज रहे होंगे सात। आज एक एक्सपेरिमेंट किया है जिसका कि आपको पता पड़ेगा एंड में जाके, ठीक है? तो एंड तक वीडियो देखना, कुछ एक सरप्राइज है। राहुल पांडे ऑफिशियल एक चैनल है टेलीग्राम पे, जिसका लिंक दे रखा होगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाके इसकी पीडीएफ डाउनलोड करेंगे आप। इसमें हम tricks बताते हैं, एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस बताते हैं। देखो सबसे मेन पार्ट है हमारे इसका एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस, यहाँ से क्वेश्चंस आपको रिपीट होंगे, ठीक है। पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है पत्थर की लकीर होना। पत्थर की लकीर होने का मतलब पता है क्या होता है? अमिट होना, जिसे कोई मिटा ना सके। ये तो पत्थर की लकीर है, ये होके ही रहेगा, ऐसे कहते हैं ना। नेक्स्ट, इसमें से कौन से सभी तद्भव हैं? देखो शब्द ना उत्पत्ति के आधार पर चार प्रकार, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। अर्थ के आधार पर दो प्रकार, सार्थक और निरर्थक। रचना के आधार पर तीन प्रकार, रूढ़, यौगिक और योगरूढ़। इस तरीके से शब्द का विभाजन होता है, याद रखेंगे। अब देखो तत्सम हमेशा बताता हूँ कौन कौन से होते हैं। तत्सम कौन कौन से होते हैं बताओ? छ, त्र, ज्ञ, श्र, ऊपर ये रेफ वाला र बताता हूँ ना, ये व। अब देखो ये त्रा आ रहा है तो ये तो क्या हो गया तत्सम, तो ये तो होगा नहीं। अब देखो पृष्ठ बोलने में भी संस्कृत का लग रहा होगा तो ये होगा नहीं। छा आ रहा है, मैंने क्या कहा है, छा क्या होता है, तत्सम का होता है, ठीक है, ये होगा नहीं। ईंट का बनता है ईष्ट का, क्या ईष्ट का, और सांझ का बनता है संध्या। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा डी। कौन से तद्भव है? ये हो जाएगा आपका डी, ठीक है। अच्छा लगा तो लाइक करना। नेक्स्ट, बस जो बता देता हूँ ना थोड़ा थोड़ा, उतना उतना याद रखोगे ना तो हो जाएगा आराम से। पांचों उंगली घी में होने का मतलब होता है अत्यधिक लाभ होना, अत्यधिक लाभ होना। आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट, दाह। दाह शब्द का तत्सम बताना है। देखो दही का तो मैंने कल भी बताया था आपको, दधी, तो ये तो होगा नहीं। अब देखो दाह का हो जाएगा डाह, क्या हो जाएगा डाह। आंसर क्या हो जाएगा सी, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट देखो भागनेय, भागने क्या हो जाएगा भगनी धन ए, भगनी मतलब बहन, भगनी कौन हो जाएगा, भगनी का हो जाएगा बहन, बहन से कौन बनता है भगनी का ए भांजा, कौन बनेगा भांजा। आंसर क्या हो जाएगा बी। भालू का बनेगा भल्लुक, क्या बनेगा भल्लुक। भिक्षा का, भिक्षा का बनता है भीख, ठीक है, याद रखना। आंसर क्या हो जाएगा इसका बी। नेक्स्ट, दीर्घ की उत्तम अवस्था बतानी है। अवस्था किसके आधार पर? विशेषण के आधार पर। किसके? विशेषण के आधार पर। विशेषण क्या करता है? विशेषता बताता है किसकी? संज्ञा या सर्वनाम की, संज्ञा या सर्वनाम की, ठीक है। अब इसकी अवस्था, अवस्था है इसकी तीन, तीन अवस्था होती है विशेषण की, मूलावस्था, उत्तरावस्था और उत्तमावस्था, ठीक है। अब देखो मूलावस्था कौन सी होगी? ये है दीर्घ। उत्तरावस्था कौन सी होगी? दीर्घतर। उत्तमावस्था कौन सी होगी? दीर्घतम। आंसर क्या हो जाएगा इसका? सी। अब देखो जहां तम आता है ना वहां तम ढूंढ लेना। अब ये उत्तम मत कर देना कहीं, दीर्घतम आएगी, ठीक है। थोड़ा सा इसमें कॉमन सेंस भी लगाना पड़ेगा फिर आपको। सी। नेक्स्ट, इसमें से बताना विशेषण कौन सा है। इसमें से विशेषण कितने होते हैं? चार प्रकार के, संख्यावाचक, गुणवाचक, सार्वनामिक और परिमाणवाचक, ठीक है। चार प्रकार के होते हैं, याद रखना। एक होता है विशेष विशेषण, एक होता है विधेय विशेषण। विशेष विशेषण क्या होता है? जैसे काली गाय, काली गाय, तो गाय से पहले आ रही है ना काली, गाय की विशेषता जब पहले बता दी जाए तो हो जाता है विशेष विशेषण। गाय काली है अगर मैंने ऐसे लिख दिया तो ये हो जाता है विधेय विशेषण, याद रखना, ठीक है। अब देखो विशेषण पूछ रहा है, इतिहास क्या है? संज्ञा। इतिहास का बनता है ऐतिहासिक, क्या बनता है? ऐतिहासिक, ठीक है। अनुभव का बनता है आनुभविक, सम्मान का बनता है सम्माननीय, तो इसमें क्या हो जाएगा? स्मरणीय। ऐसे याद रखो, तथ्य होते हैं ना, स्मरणीय तथ्य, तथ्य की विशेषता क्या है? स्मरणीय, याद रखने योग्य तथ्य। आंसर हो जाएगा बी। अच्छा लगा हो तो प्लीज शेयर कर देना, यानी बता देना कमेंट में समझ में आया या नहीं आया। विसर्ग संधि का उदाहरण बताना है। संधि शब्द में कौन सी संधि है? समधन दी, ये हो जाएगी व्यंजन संधि। संधि किसमें होती है? वर्णों में होती है, ठीक है, ये चीज याद रखेंगे। संधि का विलोम क्या होता है? विग्रह होता है, विच्छेद मत कर देना कहीं, विच्छेद कर आओ, ठीक है। संधि कितने प्रकार की होती है? तीन प्रकार की होती है, स्वर, व्यंजन, विसर्ग, ठीक है। जब मैंने बताया था जब एक मात्रा आए, एक मात्रा, तो वहां कौन सी होती है? गुण स्वर संधि। तो यहाँ क्या हो जाएगी? गुण स्वर संधि। पवन, जब तीन तीन पेयर वाले शब्द बने तो अयादि संधि होती है, तो ये क्या कौन सी हो जाएगी? अयादि। ये क्या हो जाएगी? जब बीच में श श श आए तो ये किसमें बदल जाते हैं? विसर्ग में। तो नमः दंते नमस्ते, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? सी, ठीक है। सतधन आचार सदाचार, ये हो जाएगी व्यंजन, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा इसका? सी। नेक्स्ट, इसमें से कौन सा सही नहीं है? देखो मूल स्वर है, मूल स्वर कितने होते हैं? चार। ई ई गलत बता रहा हूँ, एक सेकंड दोबारा बता दूँ। मूल स्वर होते हैं चार, अ, ई, उ और री, ठीक है। अगर स्वर पूछ ले कितने हिंदी में तो ग्यारह, ठीक है। ये पूछ ले उच्चारण स्थान के आधार पर या मात्रा के आधार पर कितने हैं तो दस होते हैं, ठीक है। तो ये तो बिल्कुल सही दे रखा है। संयुक्त स्वर ये भी चार होते हैं, इसमें ए आता है, ए आई ओ औ, ठीक है। दीर्घ स्वर आ आता है, ठीक है। अब अ, बड़ा आ, विसर्ग और ह, ये चारों किसमें आते हैं? कंठ में आते हैं। और ये क्या कह रहा है? कंठ नहीं है, तो यही बात इसने गलत बोल दी ना, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? इसका आंसर हो जाएगा सी, क्योंकि ये आ क्या है? आ कंठ ध्वनि है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है पवन। पवन का तत्सम क्या होगा? पत्ता किसका होता है? पत्र का होता है, ठीक है। और परसों तो होगा नहीं, तो इसका क्या हो जाएगा? पवन का, पवन का हो जाएगा आपका क्या बताओ, समझ में आ रहा है? नहीं आ रहा है? पवन, पवन का क्या हो जाएगा? पवन। अब का क्या हो जाता है? अब चेंज होता है औ में, अब चेंज हो जाता है औ में। पवन, पवन हो रहा है ना, पवन, अवन, अब आ और बा निकल रहा है तो ये औ में चेंज हो जाता है, ठीक है, याद रखना। पवन का क्या हो जाएगा? पवन, ठीक है, सी हो जाएगा। नेक्स्ट, सौम्य, सौम्य का क्या हो जाएगा? सौम्य का होता है उग्र, सौम्य का होता है उग्र। विशेष का क्या होता है? विशेष का होता है सामान्य, क्या हो जाता है? सामान्य। विशेष से एक शुद्ध वर्तनी पूछता है विशिष्ट की, विशिष्ट। अब यहाँ टा की जगह पता है वो अशुद्ध करके क्या दे दे, ठा दे देता है, जबकि ठा गलत होता है, विशिष्ट सही होता है, ठीक है। कैलाश, ये शुद्ध होता है, इसे याद रखना, ठीक है। उज्ज्वल, दोनों आधे आधे आते हैं, याद रखना। कवयित्री, ये भी याद रखना, ठीक है। नीरोग याद रखना। दरोगा, दरोगा को दारोगा लिखा जाता है, कहीं सोच रहे हो मैं गलत लिख रहा हूँ, ऐसा नहीं है, देख लेना, ठीक है। वाल्मीकि, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा इसका? आंसर हो जाएगा सौम्य का उग्र, ठीक है। सौम्य मतलब होता है सरल स्वभाव वाला। नेक्स्ट, और जो एक और बता दूं, इसमें दे रखा है ना, स्थूल, स्थूल का बन जाता है सूक्ष्म। एक होता है ना स्थूल से सूक्ष्म की ओर आगमन विधि में जाते हैं ना। नेक्स्ट, नाकाऊ से बैर और नाकाऊ से प्रीत, तो बैर का विलोम क्या बन जाएगा? प्रीत, ठीक है। अच्छा, आपसे पूछ ली निष्फल में कौन सी संधि है, तो निहदन फल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? निहदन फल, ठीक है, निष्फल, ठीक है। और कटु, कटु का हो जाएगा कटु शब्द बोलना, एक होता है मधुर शब्द बोलना, इस तरीके से हो जाएगा, ठीक है। घृणा का क्या हो जाएगा? प्रेम हो जाएगा या ममता हो जाएगा। नेक्स्ट, अब देखो कच्छ, ये मैंने आपको कई बार बताया है, मैंने कई बार क्या बताया? कच्छ, कूच और कुछ, ये बताया ना मैंने। अब इन तीनों को आप बताओगे आज कि क्या है इनके अर्थ, ठीक है। कच्छ कई बार बता दिया मैंने, तो क्वेश्चन नंबर नाइन जवाब दोगे आप, और सरप्राइज के लिए आखिरी तक वेट करना थोड़ा ना। मनमत, मनमत का पर्यायवाची बताना है। मनमत कह दे, अनंग कह दे, ठीक है, मनोज कह दे। अब याद कराऊं ना, देखो मन में कौन जन्म लेता है? काम वासना लेती है ना। अनंग नहीं है जिसका कोई अंग, काम का कोई अंग नहीं होता। मनमत मन में जन्म लेने वाला, तो ये कौन से हो जाएंगे? कामदेव के हो जाएंगे, ठीक है, याद रखना। आंसर क्या हो जाएगा इसका? बी। नेक्स्ट, ईश्वर का विशेषण बताना है। ईश्वर का हो जाएगा ईश्वरीय, क्या हो जाएगा? ईश्वरीय, क्या हो जाएगा? ईश्वरीय, ठीक है। नेक्स्ट, वह घटना जो अवश्य होने वाली हो, अवश्य यहाँ दिख रहा है ना, अवश्य यहाँ दिख रहा है, अवश्यम भावी लगा दो, अवश्यम भावी। अवैतनिक होता है जो बिना वेतन काम करता है, जैसे स्वयंसेवक लिख देखें आपने, स्वयं सेवक जो आरएसएस वगैरह हम काम करते हैं वो कौन होते हैं, अवैतनिक होते हैं, स्वयंसेवक कहते हैं इसलिए। अवैध जो कानून के मतलब दायरे में ना, मतलब कानून की दृष्टि से गलत हो, वो होता है अवैध, ठीक है। नेक्स्ट, मर्मज्ञ, मर्मज्ञ देखो ज्ञा का मतलब होता है जानने वाला, क्या होता है, जानने वाला। ये छोटी छोटी चीजें पता होंगी ना, बहुत सारी चीजें कर सकते। दान की बात आएगी नहीं जानने वाले में, जानता ही आ सकता है, पूरा ज्ञान हो ये भी नहीं आएगा। और मर्म आ रहा है ना, मर्म मतलब आ जाएगा यहाँ, वह जो किसी के मर्म को जान ले वो क्या हो जाएगा, मर्मज्ञ। आंसर क्या हो जाएगा इसका, डी। नेक्स्ट देखो तुम वापस लौट आओ, कभी भी वापस के साथ लौटना नहीं आता, हम लोग डेली लाइफ में बहुत बोल देते हैं तुम वापस लौट आओ, तो ये मगर गलत होता है, ठीक है। तो तुम वापस आओ या तुम लौट आओ, ऐसे होगा। तो क्या है यहाँ अनावश्यक शब्द संबंधी, अनावश्यक आ गया एक शब्द, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा इसका, ए। वाक्य अर्थ के आधार पर कितने प्रकार के होते हैं, आठ, और रचना के आधार पर तीन, कौन कौन से, सरल, संयुक्त, मिश्र। नेक्स्ट देखो इतने ही क्वेश्चन थे आज, और आज का जो सरप्राइज था वो थोड़ा सा ना पहले ही आ गया, आगे पीछे हो गया थोड़ा, ठीक है। सरप्राइज क्या था, वो यही था कि आज इसमें ना मैंने एक क्वेश्चन डाल दिया है, आज तो ये बीच में आ गया है, कल से ना ये आखिरी में मिला करेगा आपको। तो ये क्वेश्चन है, देखो फिफ्टी फर्स्ट टाइगर रिजर्व बना है। अब देखो ये क्वेश्चन कैसे कैसे पूछा जा सकता है, करंट अफेयर में आ सकता है, स्टैटिक फैक्ट बन के आ सकता है, ठीक है। और ये क्या जीके का क्वेश्चन है अब, ठीक है, ईवीएस में आ सकता है आपका, ठीक है, आपका भूगोल की दृष्टि से आ सकता है, ठीक है। इतने तरीके से इस क्वेश्चन को पूछ सकता है, क्योंकि ये अब ये क्या बन जाएगा, सबसे बेस्ट क्वेश्चन है आज का। ऐसा कोई एग्जाम ना हो कि जहां ये क्वेश्चन ना आए, इस तरीके का क्वेश्चन है। वो कहते हैं ना, जरूरी ये नहीं कि पढ़ना क्या है, जरूरी ये है कि छोड़ना क्या है। तो देखो पहली बात तो ये कि इस क्वेश्चन को डाला करूंगा मैं एंड में, एक क्वेश्चन या एक या दो क्वेश्चन ऐसा जो मुझे लगेगा कि जो आएगा ही आएगा, मतलब जिसके बिना पेपर बनेगा ही नहीं, पेपर है तो ये है, ऐसा क्वेश्चन। तो आप चाहो तो आप बता दो कि ऐसे क्वेश्चन को मैं डाला करूं, ऐसा कमेंट बॉक्स में बता देना, और ये क्वेश्चन मैं एंड में रखा करूंगा, जिससे कि जिसको नहीं देखना वो नहीं देखेगा, और जिसको देखना होगा वो आखिरी तक देख लेगा। अब मैं बता देता हूँ इस क्वेश्चन के बारे में। देखो इससे पहले हमारे पास पचास टाइगर रिजर्व थे, ये इक्यावनवा टाइगर रिजर्व बना है, इसका नाम है बिल्ली पुत्थूर मेगा मलाई, ठीक है। अब ये कहाँ है, ये बना है तमिलनाडु में। पहली बात तो ये क्वेश्चन एक ये भी बन के आ सकता है, कौन सा टाइगर रिजर्व है तमिलनाडु का, पांचवा। क्वेश्चन ये आएगा कि इस टाइगर रिजर्व की वजह से ही हम बैगई नदी, बैगई नदी है, इसका संरक्षण भी करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन ये भी बन के आएगा, ठीक है। और बिल्ली पुत्थुर और मेघमलाई दो अलग अलग अभ्यारण्य है, इन्हें मिला के एक बनाया जा रहा है। अब देखो यहाँ जो अभ्यारण्य लिखा है ना, ये गलत लिखा है, अभयारण्य होता है, पूरा भा आता है, ये शुद्ध वर्तनी में ही पूछा जा सकता है। इस तरीके से मैं इसमें से क्वेश्चन भी निकाल लूंगा हिंदी के, अगर आप चाहोगे तो। तो ये किसके लिए बना रहा हूँ वीडियो, आपके लिए। तो आपकी जिम्मेदारी क्या है कि बताना कि आपको चाहिए या नहीं चाहिए। चाहिए होगा तो बनाएंगे, नहीं चाहिए होगा तो नहीं बनाएंगे, इस तरीके का क्वेश्चन नहीं डालेंगे, ठीक है।
आखिरी में डाला करूँगा, ये टेंशन मत लेना जिसको देखना होगा। तो ये मत सोचना कि सर हमें देखना ही नहीं तो बीच में क्यों, तो आज गलती से हो गया, अगली बार नहीं हो। मुहावरा क्या होता है? अरबी भाषा का शब्द होता है। लक्षणा शब्द शक्ति होती है। ये क्या होते हैं? वाक्यांश होते हैं, पूर्ण वाक्य नहीं होते, ठीक है। वाक्य के साथ प्रयोग कर सकते हो आप। बस में करना मतलब होता है उंगली पर नचाना। कहते हैं ना, राम तो, राम तो राधा की उंगलियों पर नाचता है, इस तरीके से। राम, राधा ने तो राम को बस में कर रखा है, इस तरीके से बोल सकते हैं, ठीक है। डायरेक्ट नहीं बोले जा सकते। देखो ये मेरे को सबसे मस्त क्वेश्चन लगा, बड़ा मतलब मस्त था ये लोकोक्ति। गवाह तो चुस्त और मुद्दई सुस्त, ठीक है। स्वयं की अपेक्षा दूसरों का उसके लिए अधिक प्रयत्नशील होना, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा इसका? खुद तो प्रयत्न नहीं कर रहा मगर दूसरे उसके लिए बहुत प्रयत्न कर रहे हैं, तो गवाह चुस्त मुद्दई सुस्त। और वो बता देना, ऐसे एक आध क्वेश्चन डाल दिया करूँ या नहीं, ठीक है। नेक्स्ट, जातिवाचक संज्ञा से कौन सी भाववाचक बनी है, ठीक है। तो अब इसमें बताना है, तो देखो भाई, भाई से क्या बना है? भातृत्व। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा सी। तो इसका जो आंसर है, आंसर ये लगा लेना सी, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है इसमें से कौन सा शुद्ध शुद्ध बताना है। तो कवित्री तो यार मैंने इतनी बार बताया हुआ आपको, ठीक है। अच्छा एक क्वेश्चन पूछता हूँ मैं आपसे, उज्जवल कौन सा शुद्ध लिख रहा है? ये लिख रहा है या ये लिख रहा है, ठीक है, इसमें से बताना, ठीक है। एक और बताना, ज्योत्सना, ज्योत्सना क्या ये मैंने शुद्ध लिखा है या नहीं लिखा है, ये बता देना, ठीक है। और एक और बताना लास्ट, चहार दीवारी, क्या ये मैंने शुद्ध लिखा है या नहीं लिखा? ये तीनों के आंसर दे दोगे ना तो आपकी बड़ी मेहरबानी रहेगी कि मतलब तुम लोग हो, एक्टिव हो, ठीक है। सव्यसाची, देखो ये क्वेश्चन बहुत आ सक-, आता है और इसमें ना लोग बहुत सारे ये करे आते हैं, मगर इसका आंसर होता है बाएं हाथ से काम करने वाला। और सव्यसाची पता है किसका पर्यायवाची? अर्जुन का। क्या होता है? अर्जुन का। और सभ्य का मतलब होता है दोनों हाथ से, ठीक है। इस चीज़ को याद रखेंगे आप। आंसर क्या हो जाएगा इसका? बी। बहुत ज़्यादा आता है सव्यसाची मतलब दोनों बाएं हाथ से काम कर ले या दोनों हाथ से काम कर ले, दोनों हाथ से करेगा तो ऑटोमेटिकली बाएं हाथ से कर ले, ठीक है। नेक्स्ट, इसमें से किसमें अपादान कारक है? उदाहरण है, देखो राधा घर से निकलती है, अलग हो रही है, यहाँ पे अच्छा गीत गाती है सीता गीता से कंपेयर कर रहे हैं तो है, डर लगता है तो है। आंसर क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी। अच्छा चलो एक एग्जाम्पल देता हूँ। एक लड़की है, अ, मीरा ले लेते हैं चलो नाम, ठीक है, और लड़का है ले लेते हैं श्याम, ठीक है। तो मीरा श्याम से मिलने गई, अ, ये ज-, फरवरी का महीना चल रहा है ना, तो वैलेंटाइन डे पे गई। तो मीरा श्याम से क्या लजा रही थी, लजाने मतलब शर्मा रही थी। तो जब मीरा श्याम से लजाती है या शर्माती है, तो जब मैंने बोला ना मीरा श्याम से लजाती है शर्माती है, तो उसमें भी क्या होगा? अपादान होगा। क्या होगा? उसमें भी दूरियां बनेंगी, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा इसका? डी, ठीक है। अब समझ में आ जाएगा आपको, और ना आया हो ना तो कमेंट बॉक्स में लिख देना और अच्छे से समझाऊंगा।
ठीक है, अनश्वर, अनश्वर मतलब होता है क्या बताओ? अनश्वर जो नष्ट मतलब ईश्वर नहीं, जो नष्ट न होने वाला, नष्ट न होने वाला। नश्वर मतलब क्या होता है? जो नष्ट हो जाए। अनश्वर आ मतलब होता है नहीं, नहीं जो नष्ट होने वाला, मतलब क्या हो जाएगा? अनश्वर। देखो जो इंद्रियों द्वारा न जाना जा सके, इसी के लिए एक शब्द होता है अगोचर। भाई साहब कितनी ज़्यादा बार आया होगा ये, या तो भगवान जानते हैं या जिसने पेपर करे हो ना पुराने सॉल्व वो जानते हैं। तो बाकी इसे लिख लेना अगोचर को तो, ठीक है। नेक्स्ट, इसमें से कौन सा शब्द विभाजन के पश्चात अन्य अर्थ में प्रचलित हो जाता है? तो इसे कहते हैं योग रूढ़। जैसे मैंने कहा आपके से नीलकंठ, नीलकंठ नीला है कंठ जिसका मतलब महादेव, ठीक है। तो जितने भी बहुब्रीहि समास के उदाहरण होते हैं वो सब किसमें आते हैं? योग रूढ़ में आते हैं। रूढ़ में क्या आते हैं? जैसे नाक, कान, मतलब ना प्लस क, इनका कोई मतलब निकला नहीं। यौगिक जितने भी होते हैं तत्पुरुष समास के एग्जाम्पल और आपके उपसर्ग प्रत्यय, ये सब किसमें आते हैं? यौगिक में। ये तीन प्रकार हैं रचना के आधार पर शब्द के, ठीक है, याद रखना। आंसर हो जाएगा इसका बी। आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, सावधानी शब्द में बताना है, स प्लस अवधान प्लस ई, तो इसमें क्या है? केवल प्रत्यय उपसर्ग है, तो स उपसर्ग है, ई प्रत्यय, और अवधान क्या है इसमें? मूल शब्द है। मूल शब्द पूछ सकता है आपसे कि मूल शब्द कौन सा है, ठीक है, याद रखना। आंसर हो जाएगा डी। अच्छा एक चीज़ बता दूं, प्रत्यय कहाँ लगते हैं? आपके पीछे लगते हैं और शब्द के अंत में लगते हैं। उपसर्ग कहाँ लगते हैं? आगे लगते हैं या शब्द के आदि में लगते हैं। और आदि का पर्यायवाची क्या बनता है? अंत। और उपसर्ग संस्कृत के कितने? बाईस, उर्दू के उन्नीस, याद रख लेना इतना। नेक्स्ट देखो, श्री गुरु चरण सरोज रज निजमन मुकुर सदार बन रघुवर मिल जसु चौदह फल चार। छंद बताने, छंद का मतलब छंद के जनक कौन है? पिंगल, पिंगल जी हैं, ठीक है। अब इसमें बताओ कैसे, मात्रा लगा के देख लो। देखो इसे उठा लेता हूँ, बन रहू एक दो तीन चार, इनमें कितनी होगी? बन रहू में चार, रघुवर में एक दो तीन चार, ठीक है, विमल में एक दो तीन, जसू में एक दो, चार चार आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह। तो जब तीसरे में तेरह हैं तो पहले में भी क्या होंगी? तेरह। तो तेरह ग्यारह तेरह ग्यारह किसमें होती है बताओ मात्रा, बताओ? दोहा में होती है ना। और सोरठा में क्या होती है? ग्यारह तेरह ग्यारह तेरह, ठीक है, तो याद रखना। रोला में कितनी होती है? रोला में होती है चौबीस, चौपाई में कितनी होती है? सोलह। और दोहा सोरठा क्या है? अर्धसममात्रिक छंद है, ठीक है। और छंद कितने प्रकार के होते हैं? तीन, ठीक है। अभी इतना ही याद रख लो। अच्छा चलो इतना रख लेते हैं और आंसर हो जाएगा इसका ए। और ये पूछा जाता है दोहा का उल्टा क्या होता है? सोरठा, ठीक है। और जहाँ पे रुकावट आती है इसमें छंद में उसे क्या कहते हैं? यति, इसे भी याद रखना। नेक्स्ट, इतने ही क्वेश्चन थे, तो प्लीज़ आज वो बता देना कि उसे मैं लास्ट में क्वेश्चन ऐसे एक या दो डाल दिया करूँ, एक या दो, या जैसे कि मैथ का मतलब एक क्वेश्चन कोई मुझे लगा ट्रिक से मैं आपको एक सेकंड में कैसे सॉल्व करा सकता हूँ, कोई एक सेकंड वाली ट्रिक है मेरे पास जिससे कि आप लोग फंसो नहीं और उसे अगर हल्के से कर दो तो हो जाए आप पे। तो ऐसा अगर मैं मैथ का डाल दूँ एक दो क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन इसमें करंट का डाल दूँ जो कि पूछा ही जाएगा हर हाल में, तो बता देना आपको क्या अच्छा लग रहा है सजेशन या जो भी है आपकी मर्जी वो बताना। बाकी इसी तरह देखते रहो और कमेंट में बताना जो क्वेश्चन पूछें। हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, अपना अपनों का ध्यान रखना। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।